दर्शकों, मैं हूं Pt Balralm Pandey, हाजिर हूं aaj ka rashifal लेके। बात करेंगे किन राशि वालों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा रहने वाला है और किन राशि वालों को बेहद सावधान रहने की जरूरत है। तो राशि के क्रम में बात करेंगे सबसे पहली राशि मेष। मेष राशि के लोगों के लिए आज का दिन देखा जाए तो बहुत अच्छा रहने वाला है। आज आपको मान सम्मान में वृद्धि देखने को मिलेगी और साथ में व्यापार के क्षेत्र में आपको उन्नति प्रगति देखने को मिलने वाली है। यदि आप पार्टनरशिप में कार्य कर रहे हैं वहां पर आपको पार्टनर का सहयोग प्राप्त होगा और आपको सफलताएं प्राप्त होने वाली हैं। दाम्पत्य जीवन भी बेहतर रहेगा और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से भी स्थितियां बेहतर ही दिखाई दे रही हैं। ये स्टूडेंट को भी आज मनचाही सफलता मिलने वाली है। और निवेश की बात करें तो निवेश आप कर सकते हैं। तो देखा जाए तो मेष राशि के लोगों के लिए आज का दिन बहुत अच्छे रिजल्ट लाने वाला है। बस आपको अपने विपरीत का सम्मान करना है, इस बात का ध्यान रखें। विपरीत का सम्मान ना करने की वजह से कहीं ना कहीं बने हुए काम बिगड़ सकते हैं। बाकी पूरा दिन आपका बेहतर रहने वाला है। अब हम जान लेते हैं वृष राशि के लोगों के लिए। तो वृष राशि के लोगों के लिए आज की स्थिति थोड़ी जरूरी है कि आप सावधानी रखें। आज आपको अधिक खर्च से बचना चाहिए और साथ में आपको लोगों से वाद विवाद से जितना हो सके तो बचें, क्योंकि आज वाद विवाद होने की स्थितियां पैदा हो सकती हैं। और स्वास्थ्य के दृष्टिकोण से देखा जाए तो आज सर में दर्द की समस्याएं और नींद से संबंधित समस्याएं बन सकती हैं। साथ में आपको यात्रा का भी मौका मिलेगा, परंतु यात्रा में आपको सावधानी रखनी चाहिए और साथ में इस बात का ध्यान रखना चाहिए कि किसी से भिड़े नहीं, किसी से पैसे का देन लेन ना करें और अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें, अपने खान पान में संयम बरतें। दाम्पत्य जीवन भी मिला जुला रहने वाला है और स्टूडेंट के लिए भी आज संघर्ष करना पड़ सकता है। निवेश की बात करें तो निवेश करने से आज आपको बचना चाहिए। यदि बहुत जरूरी हो तो बहुत अच्छे से सोच समझ के और जानकार व्यक्ति की सलाह भी ले लें और इसके बाद ही निवेश करें। यदि बहुत जरूरी ना हो तो निवेश ना करें। अब हम जान लेते हैं मिथुन राशि के बारे में। तो मिथुन राशि के लोगों के लिए देखा जाए तो आज स्थितियां बहुत बेहतर रिजल्ट देने वाली हैं। आज आपको अचानक कोई लाभ, कोई बड़ी डील प्राप्त हो सकती है। पहले से बने हुए काम में और भी ज़्यादा वृद्धि देखने को मिलेंगी या पहले से कोई काम बिगड़े हुए थे उनमें भी आपको सफलताएं देखने को मिलने वाली हैं।
और साथ में आपको बैंकिंग सेक्टर से विशेष लाभ हो सकता है। और विद्यार्थियों के लिए आज का दिन बहुत अच्छे रिजल्ट लाने वाला होगा। विद्यार्थियों के लिए आज परचम लहराने का दिन कहा जा सकता है। साथ में लाइफ पार्टनर की स्थिति देखी जाए, दाम्पत्य जीवन की स्थिति देखी जाए तो आज बेहतर रहेगी। दाम्पत्य जीवन में आज प्रेम व्यवहार बढ़ने वाला है। और लव पार्टनर के लिए भी आज का दिन विशेष कहा जा सकता है। और साथ में यहाँ पर देखें निवेश की, तो निवेश आप कर सकते हैं। तो आज का माहौल, आज ग्रहों की स्थिति आपके पक्ष में बन रही है। अब बात कर लेते हैं कर्क राशि की। तो कर्क राशि के लोगों के लिए देखा जाए तो स्थितियां आज आपके अनुकूल नहीं दिखाई दे रही हैं। आज आपको जितना हो सके तो मेहनत करनी चाहिए, जितना हो सके तो अधिक से अधिक कर्म करनी चाहिए। आज आलस्य करने से आपको बचना चाहिए। आज आलस की वजह से बने हुए काम बिगड़ सकते हैं। साथ में साथ में इस बात का ध्यान रखें कि यात्रा करते समय जितना हो सके तो सावधान रहें और अपने माता-पिता के स्वास्थ्य का भी ध्यान रखें। और आपको भी कफजन तकलीफें हो सकती हैं तो अपने दिनचर्या को बेहतर बनाएं। साथ में निवेश करने से भी आज आपको बचना चाहिए और दाम्पत्य जीवन भी आज कहीं ना कहीं मिला-जुला रह सकता है। स्टूडेंट को भी आज संघर्ष करना पड़ेगा, परंतु अच्छी बात यह है कि यदि आप मेहनत करते हैं आपको सफलताएं अंतोगत प्राप्त होंगी। निवेश करने से आज आपको बचना चाहिए। <clears throat> अब बात कर लेते हैं सिंह राशि की। तो सिंह राशि के लोगों के लिए देखा जाए तो आज अपने से बड़ों का सम्मान करना, आपके बॉस हैं उनका गुस्सा आपके ऊपर आ सकता है तो आपको अपने वाणी में कंट्रोल रखना होगा। कुछ भी किसी को कहने से पहले बचना चाहिए और साथ में जोश में आके होश नहीं गंवाना चाहिए। आज छोटी-छोटी बातों को लेके लोगों से वाद विवाद हो सकता है और खासकर आपके गुस्से की वजह से आज बने हुए काम बिगड़ सकते हैं, तो अपने गुस्से में कंट्रोल रखना चाहिए। और दाम्पत्य जीवन देखा जाए तो मिला जुला रहने वाला है। दाम्पत्य जीवन बहुत श्रेष्ठ नहीं है, बल्कि वाद विवाद की स्थिति भी पैदा हो सकती है। ये स्टूडेंट के लिए आज का दिन बेहतर है, बस आपको पूरे मन से पढ़ाई करने की ज़रूरत है। अपने दोस्तों के साथ जितना हो सके तो टाइम दूर दूर रहें, दोस्तों के साथ जितना हो सके तो बचें मिलने जुलने से, क्योंकि स्थिति फिर ये पैदा होगी कि आप बात करने में, दरबार करने में कहीं ना कहीं आप लग जाएंगे और पढ़ाई से मन हट सकता है।
और बात करें निवेश की तो निवेश करने से आज अब हम बात कर लेते हैं कन्या राशि की। तो कन्या राशि के लोगों के लिए देखा जाए तो आज की स्थितियां जरूरी है कि आप अपने स्वास्थ्य में सबसे ज़्यादा ध्यान दें। खासकर गुप्त जन तकलीफें हो सकती हैं और गले में भी समस्याएं बन सकती हैं, तो आप अपने स्वास्थ्य का ध्यान रखें, अपने खान पान में भी संयम बरतें। और बात करें दाम्पत्य जीवन की, दाम्पत्य जीवन आज बेहतर रहने वाला है। दाम्पत्य जीवन में आज खुशी का माहौल रहेगा, परंतु दिन के उत्तरार्ध में कहीं ना कहीं थोड़ा मनमुटाव हो सकता है। और स्टूडेंट के लिए आज का दिन श्रेष्ठ है। आज इस बात का जरूर ध्यान रखना है कि किसी से बात करते समय सावधानी बरतनी है, अपने वाणी में कंट्रोल रखना है। आपको कुछ कहने से पहले बहुत सोचना समझना है और जो काम आप पहले से कर रहे हैं उन्हें पूरा करने की कोशिश करें, नया कार्य करने से बचें। साथ में देखा जाए निवेश तो निवेश करने से बचना चाहिए और विशेषकर पैतृक संपत्ति से संबंधित समस्याएं हो सकती हैं और घर परिवार में भी आज कलह का माहौल रह सकता है। तो आज के दिन को बेहतर बनाने के लिए आपको अपने वाणी में कंट्रोल यदि रखते हैं तो आज के दिन को बेहतर आप बना सकते हैं। अब बात कर लेते हैं तुला राशि की। तो तुला राशि के लोगों के लिए देखा जाए तो आज स्थितियां बहुत बेहतर हैं। आज आपको विशेष लाभ प्राप्त होंगे, खासकर यदि आप व्यापारिक क्षेत्र से आते हैं तो आज आपको सफलताएं प्राप्त होंगी। और आज मैरिज लाइफ में भी स्थितियां बेहतर देखने को मिलेंगी। यदि आप कोई नए रिश्ते की शुरुआत करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। और आज लाइफ पार्टनर का सहयोग प्राप्त होगा, जिससे सभी काम बनते हुए दिखाई देंगे और आपके यश प्रतिष्ठा में भी वृद्धि होगी। और साथ में देखा जाए तो स्टूडेंट के लिए भी आज का दिन बहुत अच्छे रिजल्ट लाने वाला है। लव लाइफ की भी बात करें तो लव लाइफ में भी आज आपको रिजल्ट बेहतर देखने को मिलेंगे। यदि पहले से कोई बात विवाद चल रहा था वो दूर होता हुआ दिखाई देगा। निवेश भी आप कर सकते हैं और यदि कोई ऐसा कार्य है जो पार्टनरशिप में आप करना चाहते हैं तो आज शुरुआत कर सकते हैं। और जॉब के लिए अप्लाई करना हो या इंटरव्यू देना हो तो आज का दिन बेहतर रिजल्ट लाने वाला होगा। तो आज का दिन आपके लिए कहीं ना कहीं देखा जाए तो अच्छा है, बस आपको ज़रूरत है पूरे मन से हर एक कार्य को करने की। बात कर लेते हैं वृश्चिक राशि की। तो वृश्चिक राशि के लोगों के लिए देखा जाए तो बेहद ज़रूरी है कि आज आप सावधानी बरतें, खासकर देन लेन से जितना हो सके तो बचें, क्योंकि देन लेन करने से आज पैसा फंस सकता है। और साथ में जहां पर आप पैसा देंगे तो पैसा तो लौटाएगा नहीं जल्दी, बल्कि आपके ऊपर वो हावी हो सकता है। साथ में आपको अपने स्वास्थ्य का भी ध्यान रखना चाहिए, खासकर अपने खान पान में संयम बरतना चाहिए। आज पेट जन तकलीफें हो सकती हैं और यात्रा करने से जितना हो सके तो बचें। आपको यात्रा का मौका तो मिलेगा, परंतु यात्रा में कहीं ना कहीं चोट चपेट की स्थिति बन सकती है। दाम्पत्य जीवन बेहतर रहेगा और ये स्टूडेंट के लिए भी आज का दिन अच्छा रिजल्ट लाने वाला है। निवेश की बात करें तो निवेश करने से आज आपको बचना चाहिए। तो आज के दिन को बेहतर बनाने के लिए बेहद ज़रूरी होगा कि आप अपने वाणी में भी कंट्रोल रखें और आज नींद से संबंधित समस्याएं भी हो सकती हैं, तो आपको अपने स्वास्थ्य का भी विशेष रूप से ध्यान रखना होगा। अब हम बात कर लेते हैं धनुराशि की। तो धनुराशि के लोगों के लिए आज का दिन अच्छा रिजल्ट लाने वाला है। आज आपको संतान पक्ष से कोई खुशखबरी मिल सकती है। साथ में बैंकिंग सेक्टर से जुड़ा हुआ काम यदि आपका कोई रुका हुआ था, वहाँ भी आपको सफलता मिलती दिखाई देगी। और व्यापारी वर्ग के लिए भी आज का दिन बेहतर रिजल्ट लाने वाला है। व्यापार के क्षेत्र में आपको अधिक से अधिक लाभ हो सकता है। और आपके यदि कोई काम बिगड़े हुए थे, बहुत समय से आप प्रयत्न कर रहे थे, नहीं बन रहे थे, तो आज बनेंगे। और दाम्पत्य जीवन भी बेहतर रहेगा। और स्टूडेंट के लिए भी खासकर आज का दिन, और खासकर यदि आप फाइनेंस सेक्टर से हैं और हर एक क्षेत्र से जुड़े हुए स्टूडेंटों स्टूडेंट को आज सफलता मिलने वाली है। और स्वास्थ्य में भी कोई खास समस्या नहीं दिखाई दे रही है। तो आज के दिन धनु राशि वालों के लिए अच्छा रिजल्ट लाने वाला है और निवेश भी आप कर सकते हैं। अब हम बात कर लेते हैं मकर राशि की। तो मकर राशि के लोगों के लिए देखा जाए तो आज आपको यात्रा का मौका मिलेगा और यात्रा लाभदायक रहेगी। सरकारी क्षेत्र के जुड़े हुए काम यदि आपके कोई रुके हुए थे वो बनेंगे। सरकारी अधिकारियों का सपोर्ट आज आपको प्राप्त होने वाला है और साथ में आपके सुख में वृद्धि होगी। और यदि आप कोई गाड़ी वाहन लेना चाहते थे या प्रॉपर्टी से जुड़ा हुआ कोई काम आप करना चाहते थे या घर फ्लैट खरीदना चाहते थे, तो ये सब कामों के लिए आज का दिन बेहतर रिजल्ट देने वाला है। और आपके घर परिवार में आज खुशी का माहौल रहेगा और करियर के क्षेत्र में भी आज आपको उन्नति मिलेगी, प्रमोशन मिलने की संभावना है और साथ में निवेश भी आप कर सकते हैं। दाम्पत्य जीवन भी बेहतर रहेगा। बस दाम्पत्य जीवन में आपको शंका नहीं करनी है, शंका करने से बचना होगा।
तो आज का दिन कहा जाए तो बेहतर ही है, बस शंका किसी के ऊपर जल्दी नहीं करना है, चाहे आपके लाइफ पार्टनर हो या कोई भी व्यक्ति हो। शंका करने से पहले आपको सोचना होगा कि ये व्यक्ति क्या ऐसी गलती कर सकता है, और बहुत अच्छे से जानने समझने के बाद ही किसी को कहें कि नहीं तुम ऐसा नहीं ऐसा किए हो। अब हम बात कर लेते हैं कुंभ राशि की। तो कुंभ राशि के लोगों के लिए आज का दिन बहुत अच्छा देखा जाएगा। आज भाग्य आपके साथ है, जिससे सभी बिगड़े हुए काम बनते हुए दिखाई देंगे। और आज आपके अंदर पूरा दिन एनर्जी बनी रहेगी, जिससे हर एक काम को आप बड़ी शीघ्रता से कर सकेंगे। परंतु आपको इस बात का जरूर ध्यान रखना होगा कि बहुत ज़्यादा जल्दबाजी में कोई फैसला नहीं लेना है। जल्दबाजी में फैसला लेने की वजह से बने हुए कामों को बिगाड़ सकता है। और यदि भाई बंधुओं के बीच कोई वाद विवाद चल रहा था वो दूर होगा। और यदि आप कोई परीक्षा प्रतियोगिता की तैयारी कर रहे हैं वहाँ पर आपको सफलता देखने को मिलेगी। स्टूडेंट के लिए भी आज का दिन सफलतादायक कहा जा सकता है और दाम्पत्य जीवन भी आज सामान्य रहने वाला है। निवेश भी आप कर सकते हैं। स्वास्थ्य से संबंधित देखा जाए तो स्थितियां यदि पहले से कोई चल रही थी, समस्याएं चल रही थी, स्वास्थ्य में कोई गड़बड़ी चल रही थी, तो आज स्वास्थ्य में सुधार होता हुआ दिखाई देगा। तो आज का दिन कुंभ राशि वालों के लिए भी बहुत अच्छे रिजल्ट लाने वाला है। अब बात कर लेते हैं मीन राशि की। तो मीन राशि के लोगों के लिए भी देखा जाए तो आज घर परिवार में खुशी का माहौल बनेगा और पैतृक संपत्ति से संबंधित जुड़े हुए काम बनेंगे और बैंकिंग सेक्टर से जुड़े हुए काम भी आपके बनते हुए दिखाई देंगे। और यदि आपने पहले से कहीं निवेश किया है तो वहाँ पर आपको विशेष लाभ देखने को मिलेगा और आज रोगों से छुटकारा मिलेगा और आपका स्वास्थ्य बेहतर होगा। दाम्पत्य जीवन भी आज बेहतर कहा जाएगा। आज दाम्पत्य जीवन से आपको सपोर्ट मिलेगा, बल्कि आपको कोई उपहार भी प्राप्त हो सकता है। ये स्टूडेंट के लिए भी आज का दिन बेहतर रिजल्ट कहा जाएगा। और ख़ासकर यदि आप ऐसी कोई परीक्षा दे रहे हैं जहां ज़रूरी है बोलना, और बोलने से परीक्षा बहुत जगह होती है, एक तो लिखित परीक्षा होती है और एक बात करने की स्थितियां बनती हैं, तो वहां पर आपको विशेष लाभ होगा। और कहीं यदि आप मीटिंग करना चाहते थे, किसी से कोई महत्वपूर्ण विषय में डिस्कस करना चाहते थे या इंटरव्यू देना चाहते थे, तो आज का दिन आपके लिए बेहतर है, आपके पक्ष में है, तो आज आप ये काम कर सकते हैं। निवेश भी आप कर सकते हैं। तो आज के दिन मीन राशि वालों के लिए भी बहुत श्रेष्ठ कहा जाएगा। तो प्रिय दर्शकों, ये रहा मेष राशि से लेके मीन राशि तक के लोगों के लिए aaj ka rashifal. यदि आप मासिक राशिफल, वार्षिक राशिफल देखना चाहते हैं और भी जानकारियां प्राप्त करना चाहते हैं तो चैनल में विजिट करें और जानकारियां प्राप्त कर सकते हैं। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।